कलंकिनी तो ये कलंक सर आंखों पर। कल तक सोचना पाप था लेकिन आज और बात है। कल तक कहना पाप था लेकिन आज और बात है। रोजी मैं तुम्हारे लिए सपने देखना चाहता हूँ, उन सपनों को रूप देना चाहता हूँ, मुझे इजाजत दो।
तू उस औरत को अपने घर से निकाल दे। उस औरत के लिए तूने सारे शहर को दुश्मन बना रखा है।
एक लफ्ज और।
जसबीर से जैनिस कब बन गई?
क्या कहा?
नाम कब से बदला है अपना?
कैसा नाम? कौन सा नाम?
जसबीर जायसवाल।
In this film,
जॉनी।
तुम्हारा असली नाम क्या है?
पुलिस के रिकॉर्ड में मशहूर जॉनी। जॉनी बुरे काम तो करता है लेकिन ईमान के साथ। नाम याद रखना जॉनी।
धर्मदेव आनंद, जो कि देव आनंद के नाम से प्रसिद्ध थे, का जन्म 26 सितंबर 1923 में गुरदासपुर, जो अब नारोवाल जिला, पाकिस्तान में है, में हुआ और उनका निधन 3 दिसंबर 2011 रात 10 बजे को लंदन में हृदयघात से हुआ। वे भारतीय सिनेमा के बहुत ही सफल कलाकार, निर्देशक और फिल्म निर्माता थे। उनके पिता किशोरीमल आनंद पेशे से वकील थे। उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से अंग्रेजी साहित्य में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। देव आनंद के भाई चेतन आनंद और विजय आनंद भी भारतीय सिनेमा में सफल निर्देशक थे। उनकी बहन शीलकांता कपूर प्रसिद्ध फिल्म निर्देशक शेखर कपूर की मां है। भारतीय सरकार ने देव आनंद को भारतीय सिनेमा के योगदान के लिए 2001 में पद्म भूषण और 2002 में दादा साहेब फाल्के पुरस्कारों से सम्मानित किया। देव आनंद काम की तलाश में मुंबई आए और उन्होंने मिलिट्री सेंसर ऑफिस में 160 रुपये प्रति माह के वेतन पर काम की शुरुआत की। शीघ्र ही उन्हें प्रभात टाकीज की एक फिल्म हम एक हैं में काम करने का मौका मिला और पूना में शूटिंग के वक्त उनकी दोस्ती अपने जमाने के सुपरस्टार गुरु दत्त से हो गई। कुछ समय बाद अशोक कुमार के द्वारा उन्हें एक फिल्म में बड़ा ब्रेक मिला। उन्हें बॉम्बे टाकीज प्रोडक्शन की फिल्म जिद्दी में मुख्य भूमिका प्राप्त हुई और इस फिल्म में उनकी सहकारा थीं कामिनी कौशल। ये फिल्म 1948 में रिलीज हुई और सफल भी हुई। 1949 में देव आनंद ने अपनी एक फिल्म कंपनी बनाई जिसका नाम नवकेतन रखा गया। इस तरह अब वो फिल्म निर्माता बन गए। देव आनंद साहब ने अपने मित्र गुरुदत्त को निर्देशक के रूप में चयन किया और एक फिल्म का निर्माण किया जिसका नाम था बाजी। ये फिल्म 1951 में प्रदर्शित हुई और काफी सफल हुई। इसके बाद देव साहब ने कुछ भूमिकाएं निभाई जो कुछ नकारात्मक शेड लिए थीं।
इसके बाद आई टैक्सी ड्राइवर, जो हिट साबित हुई। इस फिल्म में इनके साथ थीं कल्पना कार्तिक, जिन्होंने देव साहब के साथ विवाह किया और 1956 में इन्हें एक पुत्र हुआ, जिसका नाम सुनील आनंद रखा गया। इसके बाद उनकी कुछ फिल्में आई जैसे मुनीम जी, सी I D और पेइंग गेस्ट। उसके बाद तो हर नौजवान उनके स्टाइल का दीवाना हो गया और उनका स्टाइल अपनाने की कोशिश करता। 1955 में उन्होंने उस जमाने के एक और सुपरस्टार दिलीप कुमार के साथ काम किया और फिल्म का नाम था इंसानियत।
बदमाश डाकू लफंगा चोर कहीं।
अरे अरे अरे, अरे, इतनी गालियां, खैर मैं लड़की की बात के बुरा नहीं मानता, गुस्सा बाद में कीजिएगा, लाइए पहले धूल झाड़ दूं।
इसकी कोई जरूरत नहीं। कहाँ चुरा कर भाग रहे थे मेरी गाड़ी?
अच्छा तो गाड़ी आपकी है, मैं समझा उस बुद्धू की है। बात ही हुई मेम साहब कि मुझे गांव जाना था। मैंने आपके ड्राइवर और बुद्धू मियाँ से कहा, बुद्धू मियाँ भैया मुझे गांव ले।
मैं हवलदार राम सिंह सीआईडी बोल रहा हूँ। एक खून हुआ है।
मुझे ऐसा लगता है एसपी साहब कि ये किसी एक आदमी का काम नहीं है, इसमें कम से कम दो आदमी दरकार।
बदमाश, गुंडा, लफंगा।
बदमाश, गुंडा, लफंगा।
1958 में उनको फिल्म काला पानी के लिए बेहतरीन कलाकार के पुरस्कार से नवाजा गया। इसके बाद उनके जीवन में सुरैया आईं, जिनके साथ उन्होंने छह फिल्मों में काम किया। एक बार देव आनंद ने शूटिंग के दौरान सुरैया को पानी में डूबने से बचाया, तब से वो उन्हें प्यार करने लगी। लेकिन सुरैया की दादी धार्मिक कारणों से इनके रिश्ते के खिलाफ थीं। सुरैया आजीवन कुंवारी ही रहीं। देव आनंद ने अभी कुछ ही समय पहले स्वीकार किया कि वो उनसे प्यार करते थे। यदि उनकी शादी सुरैया के साथ हो गई होती तो उनका जीवन शायद कुछ और ही होता। 1965 में उनकी पहली रंगीन फिल्म प्रदर्शित हुई, जिसका नाम था गाइड। ये एक मशहूर लेखक आर के नारायण के उपन्यास आधारित थी, जिसका निर्माण उनके छोटे भाई विजय आनंद ने किया था। इस फिल्म में देव आनंद के साथ थीं वहीदा रहमान। ये फिल्म देव साहब ही बेहतरीन फिल्मों में से एक है, जिसके बारे में कहा जाता है कि अब दोबारा गाइड कभी नहीं बन सकती। ऐसी फिल्म सिर्फ एक बार ही बनती है। उसके बाद उन्होंने विजय आनंद के साथ मिलकर एक और फिल्म का निर्माण किया, जिसका नाम था ज्वेल थीफ। इसमें उनके साथ थीं वैजयंती माला, तनुजा, अंजू महिंद्रू और हेलेन। इसके बाद उनकी अगली फिल्म थी जॉनी मेरा नाम, जो उस समय सफलतम फिल्मों में से एक थी। 1970 में बतौर निर्देशक उनकी पहली फिल्म आई प्रेम पुजारी, जो सफल नहीं हुई।
लेकिन अगले ही वर्ष उनके द्वारा निर्देशित फिल्म हरे राम हरे कृष्णा ने सफलता का स्वाद चखा। इस फिल्म में उनकी खोज जीनत अमान ने जेनिस नाम की लड़की का किरदार निभाया, जो माता पिता के तनाव से तंग आकर हिप्पियों के समूह में शामिल हो जाती है। इसी वर्ष उनकी एक और फिल्म तेरे मेरे सपने प्रदर्शित हुई, जिसमें उनके साथ थी मुमताज। ये फिल्म एजे क्रोनिन के उपन्यास द सिटाडेल पर आधारित थी। इस फिल्म को उनके भाई विजय आनंद द्वारा निर्देशित किया गया था। जीनत अमान के बाद उनकी नई खोज थी टीना मुनीम, जिनके साथ उन्होंने 1978 में फिल्म देस परदेस का निर्माण किया। ये भी उनकी एक सफल फिल्म थी। 1977 में उन्होंने एक राजनीतिक दल नेशनल पार्टी ऑफ इंडिया का निर्माण किया, जो कि तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी के खिलाफ था। लेकिन ये राजनीतिक दल ज्यादा समय तक नहीं रहा। उन्होंने जिन संगीतकारों, लेखकों और गायकों के साथ काम किया उनमें से कुछ इस प्रकार हैं: शंकर जयकिशन, ओपी नैयर, कल्याण जी, आनंद जी, सचिन देव बर्मन, राहुल देव बर्मन, लेखक हसरत जयपुरी, मजरूह सुल्तानपुरी, नीरज शैलेंद्र, आनंद बख्शी, गायक मोहम्मद रफ़ी, महेंद्र कपूर, किशोर कुमार, मुकेश आदि। सितंबर 2007 में उनकी आत्मकथा रोमांसिंग विद लाइफ उनके जन्म दिवस के अवसर पर प्रदर्शित की गई, जहां भारत के तात्कालिक प्रधानमंत्री श्री मनमोहन सिंह जी भी उपस्थित थे।